नमस्कार दोस्तों, डेट 27 एंड 28 इसी महीने फरवरी की 2021 की मैं दिल्ली आ रहा हूँ। जिस व्यक्ति को पर्सनल palmistry में इंटरेस्ट हो कृपया मेरे व्हाट्सएप पर संपर्क करें। व्हाट्सएप नंबर हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है। इनकी एज 47 इयर्स प्लस 7 मंथ की हो चुकी है। अब इस हाथ को देखें तो इनके हाथ में money triangle भी नहीं है। तो जब money triangle नहीं होता और राहु रेखा जब काटती है तो ज़्यादा टेंस आता है। सेकंड, इनकी जो फेट लाइन थी बहुत साल तक अच्छी थी भी नहीं। ये दो माइनस पॉइंट होने के कारण इन्होंने जीवन में काफ़ी संघर्ष देखा होगा। अब एक एक करके, और इनका प्रश्न है मेरा घर कब बनेगा, तो वो, वो भी इनके हाथ पर क्लियर कट शो हो रहा है कि कब बनेगा। वो भी सारी वस्तु है, मैं बताने की कोशिश करूंगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में धनुषाकार रेखा या सीधी रेखा हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। और ये पाम को अगर देखें, इस पाम को देखें तो ये पूरा रेक्टेंगल पाम है और थोड़ा सा चौड़ाई भी है। तो जब इस तरह की कंडीशन होती है तो व्यक्ति सेल्स और मार्केटिंग में काफ़ी एक्सपर्ट होता है और मेहनती भी, जब चौड़ाई होती है तो मेहनती भी इतना होता है। फर्स्ट फैलेंज समझ में नहीं आ रहा है पर है बड़ा तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। ये उंगली जब बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना पाई जाती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हजार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से ले पाते। पर ये उंगली देखिए, ये कितनी छोटी है। इस तरह की उंगली हो तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब चलते हैं इनके इंक लगे हुए पाम पर। बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइन है। ऐसे लोगों की वाणी अच्छी होती है और सुंदरता भी देती है, पर यहाँ पर दबा हुआ है। बिजनेस माइंडेड भी होते हैं। यहाँ पर दबा होता है तो व्यक्ति अपने मन की बात नहीं कर पाता।
कहीं पर भी परिवार में बैठा हो या बिजनेस मीटिंग में बैठा हो, और वो निकल जाने के बाद, वहाँ से निकल जाने के बाद इनको याद आता है कि मुझे ये काम करना था, ये रह गया। प्लस यहाँ पर उभार है तो नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा व्यक्ति में पाई जाती है। अब चलते इनके सूर्य पर्वत की ओर, इनके हाथ में कौन सी साइनें दिख रही है। ये फोटोग्राफ में मुझे हमेशा ये साइन ने आकर्षित किया है, पर ये निकाल नहीं पाए। अभी इन्होंने जो मुझे इनकम बताई पर मंथ की, मुझे लगता है ये साइन है, पर इन्होंने जो इनकम बताई वो हिसाब से ये साइन नहीं होगी, ऐसा भी लगता है, या इन्होंने झूठ बोला मुझसे। अगर ये साइन होगी तो अभी जो इन्होंने इनकम मुझे बताई उससे कई गुना ज़्यादा इनकम होनी चाहिए इनके हाथ में, अगर ये साइन होती है तो। इसको ये निकाल नहीं पाए, इतनी स्पष्टता नहीं दे पाए। और मैंने काउंटर क्वेश्चन भी पूछा तो उसका जो जवाब मिला तो मैंने भी फिर गिव अप कर दिया, नहीं तो और मेहनत करवाता इनसे मैं। अगर ये साइन होगी और इन्होंने जो अमाउंट बताया तो वो हंड्रेड परसेंट झूठ अमाउंट बताया, और जो अमाउंट अगर इन्होंने बताया वो सच है तो फिर वो साइन नहीं है। यहाँ पर देखिए एक साइन यहाँ पर भी है। एक ही साइन को मैं अलग-अलग फोटोग्राफ में क्लियर कट दिखाने के लिए, दूर से देखो तो ऐसा लगता है कि ये इतनी बड़ी साइन बनी है, ये इतनी बड़ी नहीं है, ये यहाँ से इस तरह से जा रही है। और बाकी की साइनें भी देखने की कोशिश करते हैं। ये दो साइनें और है, और एक और माइनस पॉइंट है, ये क्रॉस बनता है। अगर ये लाइन कंप्लीट होगी तो ये क्रॉस है, इतना भी हो तो ये क्रॉस बोला जाता है। ऐसे लोगों में तीन माइनस पॉइंट होते हैं, या तो पिता का सहारा छोटी उम्र में जाता है, या पिता से दूर रहना पड़ता है, या पिता से मतभेद। तीन में से कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट मिलता है। और सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है, जीवन में थोड़े से भी आगे बढ़ो तो कोई ना कोई टांग खींचने वाला व्यक्ति मिल जाता है, या परिस्थितियां ऐसी निर्माण हो जाती है कि हमें पीछे आना पड़ता है।
ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। बाकी ऐसी कोई दूसरी साइन मुझे नज़र नहीं आ रही इनके हाथ में। अब चलते वापस इंक लगे हुए पाम पर। अगर ये शनि पर्वत यहाँ से दबा होगा, क्या होता है, कई लोग अपने फोटोग्राफ्स एकदम स्ट्रेट नहीं भेज पाते, तो हमें एग्जैक्ट इसका अंदाज़ा नहीं लगता। अगर ये दबा होगा तो ऐसे लोगों को ईएमआई भी भरनी पड़ती है, यानी ब्याज चुकाना पड़ता है जीवन भर, मरने तक। सेकंड चीज होती है, हार्ड वर्क करनी होती है। छोटा सा भी काम हो तो बहुत हार्ड वर्क होती है। और तीसरी चीज़ें देरी से मिलती है, मिलती ज़रूर है पर देरी से मिलती है। आपके पास पैसे भी होंगे, सब कुछ होगा। अगर एक्स वाई जेड गाड़ी लेने की सोची या घर लेने का सोचा, पैसा भी है, फिर भी आप समय पर नहीं ले पाओगे। अरे इवन मैंने यहाँ तक देखा है, इस तरह का शनि पर्वत अगर बीच में से दबाओ तो व्यक्ति जब ऑफिस में भी आ जाता है, हमें बहुत आसानी से फोटो लेने की आदत है, दस सेकेंड बीस सेकेंड लगते हैं फोटो लेने में, पर इस तरह का शनि पर्वत दबा हुआ आता है तो उसका कम से कम एक घंटा तो चला ही जाता है क्लियर फोटो लेने में। हम भी पेन उठाते हैं, उनकी वस्तुएं आसानी से क्लियर होती नहीं। और ये लाइन अगर होती है तो व्यक्ति को चार लाभ मिलते हैं, मिल सकते हैं, जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। सेकंड चीज़ होती है, थर्ड, सरकारी लाभ और पॉलिटिकल लाभ। तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते हैं, किसी को एक, किसी को दो और किसी को तीन लाभ प्राप्त होते हैं। जुपिटर माउंट मुझे थोड़ा सा डिस्टर्ब लग रहा है, ये पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं देता है। हाँ, सर पर बचपन में जोर से लगाओ और थोड़ा थोड़ा सर दर्द का प्रॉब्लम हो तो पति पत्नी के बीच में प्रॉब्लम नहीं रहता, पर ये अगर ना हुआ हो तो दोनों तरफ तकलीफ होती है। ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। एक लाइन, दो लाइन, ये व्यक्ति को palmistry astrology में ध्यान जाता है इनका, मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होते हैं।
धार्मिकता और सेवा भाव, ये चारों वस्तुएं मिलती है। अंदरूनी मंगल व्यवस्थित है तो शारीरिक ऊर्जा तो व्यवस्थित रहेगी। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। इनके हार्ट लाइन में देखिए दो फोर्क है। ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं, बहुत अच्छी तरह से। अब ये हाथ इंडिया में रहने वाला हाथ है, पर इनके हाथ में देखिए यहाँ पर बहुत अच्छा ट्रायंगल है। अब ये फोटोग्राफ में इतना साफ आया नहीं है, पर मेरे पास कई फोटोग्राफ है इनके, क्योंकि ये जब दबा होता है तो आसानी से फोटो क्लियर नहीं आते, तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है। ये ट्रायंगल हंड्रेड परसेंट है, मैं कई फोटो में देख चुका हूँ। ये व्यक्ति को या तो कवि बनाता या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है, दो में से कोई ना कोई एक। कवि होंगे, मुझे नहीं लगता ये कवि होंगे, और कवि होंगे तो विदेश का लाभ नहीं मिलेगा, और कवि नहीं होंगे तो ये हंड्रेड परसेंट या तो इनका संतान या ये कभी ना कभी विदेश से धन प्राप्त करेंगे, करेंगे और करेंगे। मैंने इनसे पूछा भी तो इन्होंने कहा एक बार मैंने प्लानिंग की थी, पासपोर्ट भी निकाला था, पर उसके बाद ड्रॉप कर दी थी मैंने वस्तु। अब यहाँ पर एक क्रॉस भी बन रहा है, ये भी एक माइनस पॉइंट है। ये जब क्रॉस होता है तो हमेशा जीवन में डर बना रहता है। आज मैं जहां पर उससे नीचे गिर गया तो इस तरह की फीलिंग इनको आती रहती है जीवन भर। और दूसरा बड़ा माइनस पॉइंट होता है जब राहु रेखा काटती है तो इनको आत्महत्या करने का मन करता है, करते नहीं है पर मन करता है। हाँ, बहुत बड़ी राहु रेखा काटती हो तो कोई गलत स्टेप ले लेता है व्यक्ति, नहीं लेता ऐसा भी नहीं है। और इसका तो उपाय मैं हंड्रेड परसेंट दूंगा, ये नहीं मांगेंगे तो भी दूंगा, क्योंकि ये बहुत डेंजरस है, हमेशा नेगेटिव फीलिंग से गुजरता आदमी। और उसमें भी अगर इस राहु रेखा आएगी तो ऐसा लगता है जीवन को कम कर दूं मैं, हमें इस तरह की फीलिंग आती है इनको। और कोई कमज़ोर हृदय का या कमज़ोर मानसिकता वाला रहा तो गलत स्टेप ले भी लेता है। मैं डराना नहीं चाहता, जो रियलिटी है वो बताता हूँ। शुक्र पर्वत अच्छा है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण व्यक्ति को मिलते हैं। चंद्र पर्वत भी काफ़ी उत्तम है। ऐसे लोग अच्छे परचेसर होते हैं। ऐसे लोगों को शादी ब्याह में अगर लेकर जाए कपड़े खरीदने तो बहुत अच्छा कपड़े खरीद कर लाएंगे, यानी इन शॉर्ट अच्छे परचेसर होते हैं। विदेश का लाभ मिलता ही है जब आपका चंद्र अच्छा होता है।
दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, पानी अच्छा लगता है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, रिफाइंड सोच होती है, ये सारा एडवांटेज होता है। और इनके हाथ में देखिए money triangle है ही नहीं, ये सन लाइन है। अब हृदय रेखा को देखें तो मैं दूसरे फोटोग्राफ में देख चुका हूँ, ये यहाँ तक चल रही है और ऐसे जा रही है और एक यहाँ पर। तो शुरुआती जीवन में ये रेखा गुस्सा भी देती होगी और ये इनको भरोसे लायक इंसान बता बनाती है। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे, इस तरह के भरोसे लायक इंसान होते हैं। पर हार्ट लाइन मोटी है, जैसे जैसे उम्र बड़ी होगी झंझटों भरा जीवन होता है, अपनी लाइफ उत्तम से नहीं जी पाते, कोई ना कोई आपाधापी लगी रहती है, पर्सनल लाइफ आनंद नहीं ले पाती ये लोग। और यहाँ पर फ्लैट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब इनकी माइंड लाइन को भी देखिए, अंदरूनी मंगल से निकल रही है, बहुत प्लानिंग बनाते, अति प्लानिंग, और ज़्यादातर कागजों पे रहते, इम्प्लीमेंट नहीं होते। अब ये बहुत ज़्यादा सीधा पाम तो नहीं है, पर शुरुआती जीवन में भी यहाँ पर ये इस तरह से पैरेलल लाइन जब चलती है तो कोई ना कोई प्रेशर बना ही रहता है। ये अंदाज़ा लगभग थर्टी वन तक तो ये लाइन दिख रही है, यानी पंद्रह के आसपास से ये टेंस चालू हुआ होगा प्रेशर, और उसके बाद ये झुक कर नीचे जा रही है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता बढ़ती जाएगी, सपने ज़्यादा आते हैं ऐसे लोगों को, इमेजिनेशन पावर बहुत पावरफुल होता है, पर एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होता है, घर में एक व्यक्ति को ये लोग टारगेट बनाते रहते हैं। मैं क्लियर कट शब्द यूज करता हूँ, टारगेट। बहुत पीछे पड़े रहते हैं और वो व्यक्ति जीवन में चेंज होते रहता है, पर एक व्यक्ति की तो आ बनती है। अगला पानी भरकर लाएगा, इन्होंने पानी मांगा, आधा गिलास भर कर लाया, और वो आधा ग्लास लेकर आया तो आधा क्यों लेकर आया, पूरा क्यों नहीं लाया। और फिर आधे एक घंटे के बाद वापस पानी मांगा और वो पूरा भर कर लाया, तो बोलेंगे अभी तो पिया था, आधा लाना था ना। यानी कैसे भी करके उसके पीछे पड़े रहेंगे। ये लगभग हर एक व्यक्ति के हाथ में मैंने स्वभाव में पाया है ये वस्तु। और थोड़े से जब ज़्यादा चंद्र की ओर जाती थोड़े से सेक चल्ली टाइप के भी बन जाते, बहुत ज़्यादा तो नहीं पर थोड़े से तो बनते हैं।
अब आते जीवन रेखा पर। जीवन रेखा को देखें तो यहाँ पर इस लाइन ने इनके जीवन में सेनाई का काम किया, यानी एज ऑफ 27 में इनकी शादी हुई। उसके पहले या तो देश बदला होगा, घर बदला होगा या शहर बदला होगा, और एक इकतीस के आसपास इनके जीवन में बदलाव आया होगा और यहाँ से जीवन थोड़ा सा सेटल होता हुआ दिखा होगा। इसके बीच में तो जीवन रेखा ही नहीं है, यानी इनको पल्ले ही नहीं पड़ा होगा इकतीस तक तो मेरे जीवन कहाँ चल रहा है। ये चार साल जीवन रेखा नहीं हो तो बहुत तकलीफ उठाता है, पता ही नहीं चलता किस दिशा में जाना है, क्या करना है। और यहाँ पर भी इकतीस के आसपास या तो घर बदला होगा, शहर बदला होगा, देश बदला होगा या व्यवसाय बदला होगा। पहले की वीडियो में मैं व्यवसाय यूज़ नहीं करता था, पर अब मैं व्यवसाय भी यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद इनके जीवन में एक बड़ी राहु रेखा आई एज थर्टी एट में। उसके बाद एक फोर्टी वन में राहु रेखा आई प्लस यात्रा रेखा, फिर फोर्टी टू में भी एक राहु रेखा है, फिर फोर्टी फोर में है और ये एक फोर्टी सिक्स एंड हाफ में जो अभी तक चल रही है। और इतनी राहु रेखा में देखिए इनको money triangle है ही नहीं, ये सूर्य रेखा है, यहाँ पर money triangle है ही नहीं। तो जब राहु रेखा money triangle बिगर के व्यक्ति को जब काटती है, बहुत पेन होता है और नुकसान भी ज़्यादा होता है। अब इनका प्रश्न था घर, तो घर के योग देखिए, ये राहु रेखा फोर्टी सिक्स एंड हाफ की और ये एक ऑफशूट है फोर्टी नाइन में, बहुत बड़ा ऑफशूट है और ये ट्रायंगल बना रहा है और यहाँ पर भी एक ट्रायंगल बन रहा है, तो ये हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी दिलाएगा। अब प्रॉपर्टी में ये घर ही बनाएंगे या कोई लैंड लेंगे वो हमें पता नहीं होता, पर प्रॉपर्टी का योग जरूर इनके हाथ में फोर्टी नाइन में है। और इस पीरियड में भी छोटी सी राहु रेखा मुझे दिख रही है और अगर ये लाइन नीचे जाती होगी इस तरह से तो कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ होगी। अब ऑफशूट में इसका उद्गम स्थान इतना आसानी से पता नहीं चलता, फोर्टी नाइन के बदले फिफ्टी भी पकड़ सकते हो आप। उसके बाद एक और ऑफशूट है फिफ्टी टू में और उस यहाँ पर भी एक राहु रेखा है। उसके बाद एक छोटी सी राहु रेखा फिफ्टी सिक्स में है, फिर सिक्सटी टू में है छोटी सी, और एक सिक्सटी सिक्स में है। इतनी राहु रेखा है, इनको परेशान करेगी आगे भी। और ये फोर्क होता है तो ऐसे लोग जीवन में यात्रा भरपूर करते हैं।
अब इनकी धन रेखा पर एक बहुत बड़ा कट आया एज ऑफ 33 में, कोई ना कोई पारिवारिक खर्चा आया होगा इनको। 31, 32 के आसपास, 32 के आसपास समझिए आप, क्योंकि इनकी माइंड लाइन इस तरह से चलती है तो बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी नहीं दे पाते। फिर ये जो लाइन है ये कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट कराती है, तो ये 44 के आसपास इनका इन्वेस्टमेंट हुआ होगा, पर इनको याद नहीं आ रहा है। बाकी ऐसा कोई कट मुझे कहीं पर नज़र नहीं आ रहा है आगे। अब इनकी धन रेखा का मेरे पास फोटोग्राफ है। अब इस फोटोग्राफ में भी देखें तो देखिए इनकी धन रेखा यहाँ से ज़्यादा सुंदर बन रही है, यानी एज 49-50 के आसपास से बहुत ज़्यादा अच्छी बन रही है। और ये फोटोग्राफ के हिसाब से ये इन्वेस्टमेंट 46 के आसपास लग रहा है। आप अगर सीधा फोटो नहीं देते तो इस तरह से एज काउंटिंग में गलती होती है, होती है और होती है। ये यहाँ पर अगर मैं गिनूँ तो ये 44 के आसपास है इस फोटोग्राफ के हिसाब से, और मेरे हिसाब से ये 44 ही है। और कोई फोटोग्राफ दिख रहा है जिसमें धन रेखा दिखती हो? हाँ देखिए यहाँ पर भी ये धन रेखा इसी जगह से ज़्यादा अच्छी है, ये इसी एज के आसपास से 48, 49 के आसपास से ही अच्छी है। अब ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फोटो नहीं है, ये देखिए ये आया कट, उसके पहले कोई भी धन रेखा में दम ही नहीं था। और ये सारी स्थिति देखकर लगता है जो मैंने शुरुआत में फिश साइन बताई थी वो होगी होगी होगी, पर वर्तमान में इन्होंने जो इनकम बताई वो उस साइन के साथ मैच नहीं हो रही है, क्योंकि अभी ये लाइन बेटर स्थिति में है। फिर ये एक दो साल थोड़ी सी कम इनकम रहेगी, 56 और 58 के बीच में दो साल थोड़ी सी कमज़ोर रहेगी और फिर वापस 58 से अच्छी इनकम आएगी। और ये जो पैरेलल लाइन है जो एक्स्ट्रा इनकम की, वो भी थोड़ी सी अच्छी बन रही है फोर्टी नाइन के आसपास से। किसी को सेवा देकर पैसा कमाना या इस तरह का, और बहुत बार इस रेखा का कोई महत्व भी नहीं होता किसी के जीवन में। और ये जो पैरेलल लाइन चलती है ये भी कोई ना कोई बेनिफिट देगी, ये भी 58 से कोई बेनिफिट मिलेगी। तो अभी आने वाला समय राहु रेखा को छोड़कर धन रेखा में केवल दो साल का फर्क कम इनकम रहेगी, छप्पन से लेकर अट्ठावन तक, 56 से 58। उसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं लग रहा है। अभी आगे चलकर धन रेखा उत्तम ही है, केवल दो साल छोड़कर। बाकी ये राहु रेखा आएगी उस समय पेन आएगा जो अभी चल रहा है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।